ये है DJI का latest drone DJI Mini 4 Pro। एक ऐसा ड्रोन जो नैनो कैटेगरी में आता है, यानी कि इस ड्रोन को अगर आप फ्लाई करना चाहते हैं, आपको कोई भी जो है लाइसेंस के चक्करों में नहीं पड़ना है। इस ड्रोन में हमें 4K मोड में जो है वीडियो बनाने का ऑप्शन मिलता है, नेटिव वर्टिकल शूटिंग का सपोर्ट है और इसके अंदर ऑब्स्टिकल अवॉइडेंस के लिए सेंसर भी इंस्टॉल्ड है। एंड आज की वीडियो में हम इस ड्रोन को जो है कंप्लीट टेस्ट करने वाले हैं और जो मेरा एक्सपीरियंस है इस ड्रोन के साथ कैसा रहा वो मैं आपके साथ जो है शेयर करने वाला हूं। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं आज की video. And by the way, अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आप इस तरह की videos देखना बहुत पसंद करते हैं तो मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो आइए गाइस देखते हैं मिनी 4 प्रो जो है ओवरऑल कैसा परफॉर्म करता है। तो फर्स्ट थिंग फर्स्ट, सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूँ कि मेरे पास जो ये मॉडल है कौन सा है। तो मैंने ले रखा है फ्लाई मोर कॉम्बो किट, जिसके अंदर हमें जो है इसका लेटेस्ट आरसी कंट्रोलर देखने को मिलता है, जिसके अंदर जो है इनबिल्ट ही डिस्प्ले है। डिज़ाइन में हम डिटेल में बाद में बात करेंगे, लेकिन मैं आपको ओवरव्यू दे देता हूँ। तो हमें जो है आरसी कंट्रोलर मिलता है, एक ड्रोन मिलता है और तीन बैटरीज मिलती है और साथ में उसका चार्जर मिलता है। फिर मिलता है एक इसका कैमरा गिम्बल की प्रोटेक्शन कैप और उसके बाद है एक इसका केस काइंड ऑफ थिंग, जिससे जो है प्रोपेलर्स को हम जो है प्रोटेक्ट कर सकते हैं। तो ये जो है हमें टोटल चार से पाँच चीज़ें देखने को मिलती है और साथ में मिलता है इसका बैग, जिसमें हम इसको जो है लेके कहीं पे भी जो है ईजिली ट्रैवल कर सकते हैं। अब मैं आपको इसका फॉर्म फैक्टर दिखाता हूँ कि डिज़ाइन कैसा है, सेंसर की इंस्टॉलेशन कैसी है और ओवरऑल जो ड्यूरेबिलिटी है वो हमें कैसे देखने को मिलती है। तो सबसे पहले बात करते हैं ड्रोन के फॉर्म फैक्टर की, यानी कि जो उसका डिज़ाइन है बहुत ही ज़्यादा कॉम्पैक्ट है। एज you can see मेरे पाम में ईजिली आ रहा है, एक पाम साइज जो है इसका पूरा जो है कॉम्पैक्ट साइज है। इसके अंदर हमें जो है ऑब्स्टिकल अवॉइडेंस के लिए छः सेंसर देखने को मिलते हैं, जो दो ऊपर हैं, दो सामने हैं, दो नीचे की तरफ है। तो इस तरह से हमें जो है छः सेंसर मिलते हैं और इन सेंसर का काम ये है कि बाय चांस अगर आप गलती से इस ड्रोन को कहीं पे भी क्रैश करने की कोशिश करते हैं, कोशिश तो आप नहीं करेंगे, लेकिन अगर आपसे होता भी है तो ड्रोन जो है या तो उस ऑब्स्टिकल को बाईपास कर जाएगा, साइड से निकल जाएगा या फिर रुक जाएगा। वो आप जो सेटिंग एनेबल करेंगे वो जो है हो जाएगी, लेकिन सेंसर का जो है यहाँ पे मेन रोल ये है। इसके अलावा हमें यहाँ पे जो है फोल्डेबल डिज़ाइन देखने को मिलता है। इस तरह से हम इसके प्रोपेलर्स को ओपन कर सकते हैं, जो इसकी विंग्स है उसको ओपन कर सकते हैं। सबसे पहले नीचे वाली करनी होती है, फिर साइड वाली करनी होती है। तो ये जो है इसका आ, बाकी ड्रोन्स की तरह ट्रेडिशनल वे है। इस तरह से हमने जो है ड्रोन को ओपन करना है और ये जो है इस तरह से कंप्लीट ओपन हो जाता है। उसके बाद बात करें इसकी ओवरऑल ड्यूरेबिलिटी की, जो इसकी बिल्ट इन क्वालिटी है काफ़ी अच्छी है। अब मैं काफ़ी अच्छी क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि इस ड्रोन को जो है आप देख सकते हैं, आपको वीडियो में दिखाई दे रहा होगा, हम इसको तीन से चार बार क्रैश कर चुके हैं और बहुत बुरी तरीके से क्रैश हो गया था, लेकिन इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है सच में बहुत अच्छी है। I think one of the best drone है ये ड्यूरेबिलिटी में, नैनो कैटेगरी में। और इसको हमने जो है चांदनी चौक से रिपेयर करवाया था और ईजिली रिपेयर हो गया था। तो हमें जो है ड्यूरेबिलिटी बहुत अच्छी देखने को मिलती है। और इसका जो कैमरा है सामने की तरफ जो है इंस्टॉल है, थ्री एक्सिस इसमें कैमरा गिम्बल है, जिससे हम जो है स्टेबलाइज फुटेज जो है ले सकते हैं, जो हम आगे टेस्ट करेंगे, लेकिन वो चीज़ जो है हमें सामने देखने को मिलती है।
पीछे की तरफ जो है टाइप सी पोर्ट है चार्जिंग के लिए और एसडी कार्ड का हमें यहाँ पे स्लॉट देखने को मिलता है। और पीछे एसडी कार्ड के ठीक नीचे जो है बैटरी का कंपार्टमेंट है, जहाँ पे आप जो है दोनों बटन को एक साथ प्रेस करके बैटरी को रिमूव कर सकते हैं। जो बैटरी हमारे पास है वो है इंटेलिजेंट बैटरी, जो कि 31 से 34 मिनट का जो है बैटरी बैकअप देती है। डिपेंड करता है कि आप कैसे कर रहे हैं, होवरिंग कर रहे हैं तो जल्दी ड्रेन हो जाएगी। तो इस तरह से इसका बैटरी बैकअप हमें देखने को मिलता है। और नीचे की तरफ जो है हमें बाकी के सेंसर्स वगैरह देखने को मिलते हैं, जिसकी वजह से हम जो है इसको नाइट में भी ईजिली उड़ा सकते हैं। और नीचे की तरफ एक लाइट है, जिसकी वजह से अगर आप बहुत डार्क एरिया में इसको लैंड करवाते हैं, जो कि मिनी 4 प्रो में नई चीज़ आई है, तो वहाँ पे एक स्पॉट लाइट क्रिएट हो जाती है ताकि ड्रोन और आप दोनों देख सकें कि नीचे जहाँ पे आप लैंड करवा रहे हैं वो एरिया साफ है या फिर नहीं है, या फिर अनइवन तो नहीं है। तो ये इसका जो है कंप्लीट फॉर्म फैक्टर या फिर हम जो है डिजाइन कह सकते हैं। एंड बटन कंट्रोल्स की बात करें, सिर्फ एक बटन है ऊपर की तरफ जिसको आप सिंगल प्रेस करेंगे तो आपको बैटरी का इंडिकेशन दिखाई देगा, और लॉन्ग प्रेस करेंगे, प्रेस एंड होल्ड करेंगे तो ड्रोन जो है पावर ऑन हो जाएगा। अब बात करते हैं इसके आरसी कंट्रोलर की, जो हमें जो है बहुत ही लेटेस्ट और बढ़िया देखने को मिलता है। तो आरसी कंट्रोलर में सबसे पहले बात करते हैं बटन कंट्रोल्स की। यहाँ पे पावर बटन है, प्रेस एंड होल्ड करेंगे तो जो ये है पावर ऑन हो जाएगा। और उसके बाद जो सेंटर है वहाँ पे हमें एक बटन कंट्रोल देखने को मिलता है, जहाँ पे हम नॉर्मल, सिनेमैटिक और स्पोर्ट्स मोड में स्विच कर सकते हैं। एंड फिर है रिटर्न टू होम का बटन। और बात करें इसके अलावा जॉयस्टिक की, तो जॉयस्टिक यहाँ पे दो तरह की है। एक तो है होवरिंग करने के लिए, अगर आप ड्रोन को अप एंड डाउन करना चाहते हैं उसकी जॉयस्टिक है। एक ड्रोन को आगे पीछे करने के लिए हमें जो है जॉयस्टिक देखने को मिलते हैं। अब मैं यहाँ पे जो नई चीज़ नोटिस कर रहा हूँ वो है एंटीना। एंटीना पहले से बहुत कॉम्पैक्ट हो चुकी है और बहुत ही सुंदर लग रहा है, बहुत ही प्यारे जो है कॉम्पैक्ट डिजाइन है एंटीना का। एंड बटन कंट्रोल्स ऊपर की तरफ बात करें तो यहाँ पे दो बटन कंट्रोल है, एक है वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए और एक है फोटो खींचने के लिए। एंड उसके नीचे है दो डायल, जिसकी मदद से हम जो है गिम्बल कंट्रोल कर सकते हैं या फिर जूम इन जूम आउट अगर आप करना चाहें उसके लिए हमें जो है यहाँ पे दो डायल देखने को मिलते हैं। नीचे की तरफ यानी कि बैक साइड ये जो है पोर्शन, यहाँ पे हमें दो बटन मिलते हैं कस्टम कंट्रोल्स के लिए, C one and C two. And उसी के ही ठीक साथ में हमें जो है ये जो जॉयस्टिक हमने ऊपर अटैच करी है ना, इसको अगर हम कॉम्पैक्ट वे में पैक करना चाहें तो यहाँ पे कर सकते हैं। तो ये जो है इसका कंप्लीट डिजाइन है। इन हैंड ग्रिप बहुत अच्छी है, दोनों हाथों से पकड़ेंगे तो मज़ा आएगा। डिस्प्ले साइज बहुत बड़ा है एंड ओवरऑल जो लुक एंड फील है सच में प्रीमियम है, मतलब जो बिल्ट इन क्वालिटी है बहुत ही नाइस है। तो ये जो है कंप्लीट इसके आरसी कंट्रोलर का कंप्लीट लुक है। अब हो सकता है आप में से काफ़ी सारे लोगों के माइंड में एक सवाल आ रहा होगा कि इस कंट्रोलर को चार्ज कैसे करना है। तो गाइज हमें यहाँ पे जो है यहाँ पे टाइप सी पोर्ट दिया गया है जहाँ से आप चार्ज कर सकते हैं। और जो भी आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं ना कंट्रोलर में, वो हमें जो है यहाँ पे एसडी कार्ड का स्लॉट दे रखा है। एसडी कार्ड के अंदर आप जो है स्क्रीन रिकॉर्डिंग करके जैसे भी आप फ्लाई कर रहे हैं बैकअप के लिए या फिर अपने लिए जो है स्क्रीन रिकॉर्ड कर सकते हैं। और मैं आपको अच्छी बात बताऊँ इसमें क्या है, अच्छी बात यह है कि आपको अपने स्मार्टफोन को जो है इसके अंदर कनेक्ट नहीं करना है। पहले हमें कनेक्ट करना पड़ता था, लेकिन इसके अंदर इनबिल्ट डिस्प्ले है, इनबिल्ट एक तरह से स्मार्टफोन है जो गाइज हमें बहुत हेल्प करता है अगर हमें लाइव प्रीव्यू देखना हो। और गाइज अगर हम बात कर रहे हैं यहाँ पे स्मार्टफोन की, तो मैं आपको एक चीज़ बता दूं, हमने गाइज एक जो है नया चैनल ओपन किया है Sahil Dhalla 2.0, जिसमें हम जो है सभी स्मार्टफोन के कैमरास को डेडिकेटेड जो है रिव्यू कर रहे हैं।
तो अगर आपने वो जो है चैनल नहीं देखा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके चेक करिए। सभी लेटेस्ट स्मार्टफोन जो भी आ रहे हैं हम उनको जो है वहाँ पे रिव्यू करते हैं और वहाँ जाके सब्सक्राइब कर ले ताकि वहाँ पे जो है सारी videos आप तक पहुँचते रहे। अब गाइस प्रमोशन के बाद वापस आते हैं टॉपिक पे, लेकिन सब्सक्राइब याद से कर लेना क्योंकि अपना ही चैनल है वो भी। और अब गाइस देखते हैं बाकी सारी चीज़ें जो है किस तरह से काम करती हैं। दोनों में जो है डिज़ाइन दिखा चुका हूँ, अब इसको फ्लाई करते हैं और बाकी सारी चीज़ें देखते हैं जो कैसे काम करती है। अब इस ड्रोन को अगर आप फ्लाई करना चाहते हैं, बहुत ही ईजी है फ्लाई करना। सबसे पहले आपने जो है ड्रोन को पावर ऑन करना है, बटन को प्रेस एंड होल्ड करके। फिर आपने जो है कंट्रोलर को प्रेस एंड होल्ड करके पावर ऑन करना है। दोनों को पावर ऑन करेंगे, दोनों अपनी जो है एक संगीत बजाएंगे, एक जो है छोटा सा म्यूजिक बजाएंगे, जिससे ये एनेबल हो गया अपने आप में बताता है। एंड थोड़ा सा टाइम देना है दोनों को आपस में पेयर होने का और नेटवर्क स्ट्रेंथ को स्ट्रॉन्ग करने का, सिग्नल्स का, बाकी सारी चीज़ों का। उसके बाद जैसे ही ये जो है आपस में पेयर हो जाए, आपने लॉगिन करना है। लॉगिन के बाद जो है पेयर वगैरह सारी चीज़ें हो जाएँ, फिर जो है इसको हम फ्लाई कर सकते हैं। बहुत ईजी और सिंपल स्टेप है। अगर आप एक बिगिनर है, पहली बार ड्रोन लेने की सोच रहे हैं, तो कोई रॉकेट साइंस नहीं है इनको उड़ाना। मैं उड़ाने की बात कर रहा हूँ, मतलब कनेक्टिविटी की। ऑब्वियसली उड़ाने का जो है एक आर्ट होता है, लेकिन इनको कनेक्ट करना और उड़ाना जो है थोड़ा सा ईजी और सिंपल स्टेप होता है। अब ये जो है आपस में कनेक्ट हो चुके हैं, इसको जो है अब उड़ाते हैं और देखते हैं किस तरह से बाकी सारी चीज़ें काम करती है, हाइट कितनी है और क्या-क्या लिमिटेशंस हैं इंडिया में, उसके बारे में जो है डिटेल में बात करते हैं।
तो ये गाइस कुछ videos के सैंपल्स हैं जो हमने डिफरेंट डिफरेंट मोड्स में शूट करे हैं। कुछ सिनेमैटिक मोड में लिए हैं, कुछ नॉर्मल और कुछ स्पोर्ट्स मोड में। और इन सभी मोड्स में हमने जो हाइट है काफ़ी अच्छी रखी है। इंडिया में जो लिमिटेशंस है वो है 120 मीटर की, यानी कि आप इंडिया में 120 मीटर तक जो है लीगली उड़ा सकते हैं, लेकिन इस ड्रोन की कैपेबिलिटी उससे भी ज़्यादा, यानी कि आप 120 मीटर से भी ऊपर 200 तक जो है अराउंड फ्लाई कर सकते हैं। और बात करें क्वालिटी की, तो ये हमने दोपहर में शूट किया है। As you can see bright videos है, कलर्स अच्छे हैं और ओवरऑल जो डिटेल है एक मिनी ड्रोन यानी कि नैनो कैटेगरी ड्रोन के पर्सपेक्टिव से हमें इनफ गुड देखने को मिलती है। इसके अलावा इन शॉट्स में आप जितने भी सिनेमैटिक मूव्स देख रहे हैं वो स्टेबिलिटी के साथ इसलिए आ रहे हैं क्योंकि इस ड्रोन में थ्री एक्सिस गिम्बल है, तो जो भी हम शॉट ले रहे हैं वो जो है गिम्बल की मदद से स्मूथ आ रहे हैं। और हमने जॉयस्टिक के कंट्रोल से भी जो है शॉट्स को डिज़ाइन किया, यानी कि फेस को कैमरा को अप किया है और फिर वापस से डाउन किया। इस तरह से हमने left right up and down pan movement सभी तरह की मूवमेंट जो है जॉयस्टिक से करी और वो जो है गिम्बल की मदद से हमें बहुत ही स्मूथ देखने को मिलती है। तो इन शॉर्ट हमें काफ़ी अच्छी क्वालिटी विद स्मूथ मूवमेंट देखने को मिलती है।
अब नॉर्मल फ्लाइट के बाद बात करते हैं एडिशनल फीचर्स की। तो गाइज अगर आप एक बिगनर है, आपको ड्रोन उड़ाना नहीं आता, तो इसके अंदर जो है हमें कई तरह के इनबिल्ट जो है फ्लाइट मोड या फिर हम ड्रोन मोड्स भी कह सकते हैं वो देखने को मिलते हैं। जैसे कि आपको जो है सब्जेक्ट ट्रैकिंग का मोड मिलता है। अगर आप किसी भी सब्जेक्ट को, मान लीजिए कोई कार है उसको आप ट्रैक करवाना चाहें तो आप जो है उसको ऑटोमेटिकली ट्रैक करवा सकते हैं। ड्रोन आपकी कार को फॉलो करेगा या फिर सब्जेक्ट को फॉलो करेगा जिसमें भी आप ट्रैक करवाएंगे। उसके बाद हेलिक्स मोड है या फिर और भी बहुत सारे हमें जो है इनबिल्ट मोड देखने को मिलते हैं जिसको आप एनेबल करके ना सेल्फ शूटिंग कर सकते हैं। अगर कोई भी आपके पास पर्सन नहीं है जो आपकी वीडियो बना सके, मान लीजिए आप कंटेंट क्रिएटर है और सोलो कंटेंट क्रिएटर है, आप कहीं पे घूमने जा रहे हैं, तो इसके अंदर जो इनबिल्ट मोड है ना उनको यूज़ करके आप अपने जो है बहुत ही क्रिएटिव जो है शॉट ले सकते हैं। आपको कोई भी जो है एडिशनल एफर्ट नहीं करना। लेकिन गाइज मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा, मेरा जो एक्सपीरियंस रहा है वो यही रहा है कि अकेले मत उड़ाना, उड़ा रहे हो तो एक्सपीरियंस के साथ उड़ाना, क्योंकि हमारा ड्रोन इसी वजह से क्रैश हुआ था। हमारा जो कैमरा पर्सन है अकेले ले गया था इसको और पीछे से जो है इसकी टांगे तोड़ के ले आया था, तो उसको हमने चांदनी चौक से ठीक करवाई है। बट गाइस एक बंदा साथ होगा तो और बढ़िया रहेगा और ध्यान देने वाली चीज़ है। It's toy but expensive toy. तो इस तरह से गाइज आप जो हैं अपना सेल्फ शूटिंग कर सकते हैं। इसके अलावा गाइज बात कर लेते हैं ऑब्स्टिकल अवॉइडेंस की, जिसके लिए बहुत सारे लोग जो हैं इस DJI brand पे ट्रस्ट करते हैं या फिर प्रेफर करते हैं। तो गाइज देखो, आप जब इस ड्रोन को उड़ाएंगे ना तो दीवारों से या फिर ऑब्जेक्ट जो होते हैं उससे बचा लेगा। लेकिन इंडिया में ना वायर्स बहुत होते हैं, हम कहीं पे भी उड़ाते हैं, बिजली की तारें बहुत जगह है, तो बिजली की तारों से ये नहीं बचा सकता। स्पेशली अगर आप ट्रांसफार्मर्स के पास उड़ा रहे हैं तो इसको मत उड़ाना, क्योंकि वहाँ पे जो है इसका क्रैश होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, क्योंकि मैग्नेटिक जो है वहाँ पे रेंज होती है। तो आपने तारों से बचाना है, वायर से बचाना है और इस तरह से ट्रांसफार्मर्स से बचाना है। उड़ाएं तो क्लियर स्काई में उड़ाएं, जहाँ पे जो है इस तरह की ऑब्स्टिकल ना हो, और ध्यान से उड़ाएं। इसके अलावा जो पंछी होते हैं, यानी कि बर्ड्स हो गए या फिर जितने भी हमें चील कौवे, जितने भी कबूतर, तोता, मैना जो भी आपको दिखे, उनसे भी आपने जो है बचा के चलना है, क्योंकि वो भी ऑब्स्टिकल जो है वहाँ से इसको मतलब अपने आप को बचाएगा नहीं, उनसे आपको ही बचाना पड़ेगा अपने पंछी को। चलेगा इस अब बात कर लेते हैं इसकी स्पेसिफिकेशन की, क्योंकि थोड़ा सा क्वाइट एक्सपेंसिव ड्रोन है। तो इसके अंदर हमें जो है sensor size CMOS one by one point three का सेंसर साइज के साथ में देखने को मिलता है। अपर्चर है 1.7, यानी कि लो लाइट परफॉर्मेंस बढ़िया रहने वाली है। और ओवरऑल आपको जो है 10 बिट डी लॉग एम का सपोर्ट मिलता है, यानी कि अगर आप एक प्रोफेशनल सिनेमेटोग्राफर की तरह काम करना चाहते हैं, कलर ग्रेडिंग करना चाहते हैं, तो डी लॉग एम में जो है आप इसमें शूट कर सकते हैं। एंड ओवरऑल जो मेरा फ्लाइट एक्सपीरियंस है जो इस ब्रांड के साथ रहा, DJI के साथ, वो ट्रस्ट वर्थी है। ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है गाइस, हमने खुद जो है ड्रोन को बाय किया है, हालत आप देख ही रहे हैं। और मिनी 4 प्रो जो है आए हुए थोड़ा टाइम हो गया, हम इतनी देर बाद वीडियो बना रहे हैं क्योंकि हमने इसको यूज़ कर लिया है और अपना जो है पर्सनल ओपिनियन जो है आपके साथ शेयर कर रहे हैं। बाकी गाइस इसके अलावा और भी ब्रांड्स हैं मार्केट में, इंडिया में धीरे धीरे जो है और भी ब्रांड्स आ रहे हैं जो ड्रोन बना रहे हैं, लेकिन DJI की बात सच में अलग है। जो इसकी क्वालिटी है या फिर इसकी परफॉर्मेंस है, चाहे बात हो सेफ्टी की, वो बहुत कमाल की है। सेफ्टी की बात कर ही रहे हैं तो मैं आपको बता दूं, इस ड्रोन में रिटर्न टू होम करने का जो है बटन है, यानी कि बाय चांस आपने ड्रोन को बहुत दूर भेज दिया और इतनी दूर भेज दिया कि आप जो है सिग्नल लॉस्ट, आपके जो ड्रोन का जो आरसी कंट्रोलर है उसमें सिग्नल लॉस्ट हो चुके हैं, तो इसके अंदर रिटर्न टू होम का बटन है जो बहुत प्रिसाइजली काम करता है। प्रिसाइजली समझ रहे हैं गाइस, मतलब जहां से उड़ाया था वहीं पहुंच जाएगा, बस आपने वो बटन दबाना है और पैनिक नहीं होना कभी भी आपको लगे। और मैं आपको एक प्रो टिप देना चाहूंगा जो मेरा मतलब आप बोनस टिप समझ सकते हैं, कभी भी आपके ड्रोन में बैटरी 20 से 25% रह जाए तो ड्रोन को वापस बुला लेना, उड़ाते मत रहना, क्योंकि लास्ट की जो बैटरी होती है बहुत जल्दी ड्रेन होती है, आपको पता भी नहीं लगेगा कब वो बैटरी खत्म होगी और मिड वे में क्रैश हो सकता है। तो कभी भी लगे 20% बैटरी है, वापस बुलाओ उसी वक्त और बैटरी चेंज करो और हमेशा कोशिश करो फ्लाईमोर कॉम्बो किट लेने की। ओके, अब बात कर लेते हैं इस ड्रोन के मोड्स की। तो इसके अंदर टोटल तीन मोड है। सबसे पहला है नॉर्मल, जिसमें सारे सेंसर एनेबल रहते हैं, बिल्कुल जो है जागा रहेगा कि कहीं पे कोई भी ऑब्जेक्ट है तो रुक जाना या फिर बाईपास करना है। उसके बाद है सिनेमैटिक मोड। इसके अंदर क्या होता है, आप जो है जॉयस्टिक को कितना ही थ्रोटल दे लें, एक कांस्टेंट स्पीड पे ड्रोन उड़ेगा, फ्लाई करेगा और उसी स्पीड में आप जो है शॉट ले सकते हैं। वो इसलिए होता है ताकि जो मूवमेंट है स्मूथ रहे। अगर आप एक बिगिनर है, कोशिश करें सिनेमैटिक मोड में शूट करने की। एंड उसके बाद आता है स्पोर्ट्स मोड। अगर अपने आप को आप जो है बहुत बड़ा ड्रोन का धुरंधर समझते हैं, प्रोफेशनल समझते हैं, तो sports mode is for you, जिसके अंदर कोई भी जो है सेंसर काम नहीं करेगा। अगर आपने ड्रोन को फुल स्पीड में उड़ाया तो वो उड़ेगा, मतलब बहुत तेज भागेगा और सेंसर जो है पूरा आपके हवाले है, मतलब सेंसर काम नहीं करेंगे। आपने जब रोका तो ड्रोन रुकेगा, लेकिन थोड़े टाइम बाद रुकेगा, एकदम से नहीं रुकता, क्योंकि हाई स्पीड में स्पोर्ट्स मोड में काम करता है। और स्पोर्ट्स मोड में जब भी कोशिश कर रहे हैं उड़ाने की, तो आप जो है बड़े एरिया में, खुले एरिया में उड़ाए, रूम में मत उड़ाना, नहीं तो कहीं ना कहीं तो भीड़ जाएगा, चाहे आप कितने ही बड़े एक्सपर्ट हो। तो ये जो है मेरी गाइडेंस आपके लिए रहेगी। तो इस तरह के तीन मोड्स हैं। अब गाइस बात कर लेते हैं एक बिगिनर के पर्सपेक्टिव से, अगर आप इस ड्रोन को उड़ाना चाहते हैं तो किस तरह से जो है आपने सेफ्टी करनी है या फिर किस तरह से आपने उड़ाना है। तो गाइस देखो, तीन तरह के मोड होते हैं, एक होता है रेड जोन, एक होता है येलो जोन और एक होता है ग्रीन जोन। ग्रीन जोन होता है जहाँ पे आप बिल्कुल आसानी से उड़ा सकते हैं, आपको कोई भी जो है वहाँ पे परमिशन की नीड नहीं होती, वहाँ पे आपको कोई भी जो है प्रॉब्लम नहीं आने वाली। फिर आता है गाइस येलो जोन, जहाँ पे जो है आपने परमिशन लेनी है, परमिशन लेंगे तो ही उड़ा सकते हैं और लिमिटेशंस के साथ उड़ा सकते हैं, आपको जो है लोकल अथॉरिटी से जो है परमिशन लेनी पड़ती है। फिर आता है रेड जोन, जो कि एयरपोर्ट हो गया या फिर जो नो फ्लाई जोन होता है, जहाँ पे जो है सिक्योरिटी पर्पस की वजह से आप नहीं उड़ा सकते, तो वहाँ पे आपने नहीं उड़ाना है। इसके अलावा अगर आप में से बहुत सारे लोग जो हैं एयरपोर्ट के पास रहते हैं, मिलिट्री एरिया के पास रहते हैं या फिर सेंसिटिव एरिया के पास रहते हैं, तो कंसिडर करना कि ये ड्रोन आप ना ही ले अगर आप उस एरिया में उड़ाने की सोच रहे हैं, क्योंकि वहाँ पे आपको ये जो है ड्रोन टेक ऑफ या फिर फ्लाई नहीं करने देगा, आपको जो है ऑटोमेटिकली दिखा देगा इसके जीपीएस में कि ये जो है नो फ्लाई जोन है, यहाँ पे नहीं उड़ाना है। तो ये गाइस इन्फॉर्मेशन बहुत सारे लोगों को नहीं होती, तो मैं आपको बता दूं गाइस, इस तरह से जो है आपने इस ड्रोन को लेते वक्त या फिर किसी भी ड्रोन को लेते वक्त सब पे लागू होती है बात, सब पे ये जो है चीज़ अप्लाई होती है, ये लेने पर आपने जो है ध्यान रखना है। और इन्फॉर्मेशन बहुत काम की और अच्छी लगी हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना ताकि इसी तरह की इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचती रहे। अब गाइज मैं दो फीचर्स को और हाईलाइट करना चाहूँगा, जिसमें सबसे पहला है नेटिव वर्टिकल शूटिंग, यानी कि इंस्टाग्राम या फिर यूट्यूब के लिए शॉर्ट्स बनाते हैं, रील्स बनाते हैं, नेटिव वर्टिकल शूटिंग का सपोर्ट है। नेटिव वर्टिकल शूटिंग क्या होता है, जो कैमरा पूरा जो है वर्टिकल मोड में शिफ्ट हो जाएगा, इसका गिम्बल जो है शिफ्ट कर देगा और सारा जो है आपको वर्टिकल में दिखाई देगा, जिससे आपका एडिटिंग का जो है काम बचेगा, सॉरी एडिटिंग का काम जो है बचेगा।
अभी गाइस कुछ वर्टिकल मोड में videos के सैंपल्स हैं और इस मोड में सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि जो भी आप वीडियो की आउटपुट लेते हैं ना ड्रोन से, वो पूरी जो है सेंसर की आउटपुट के साथ आती है, यानी कि वर्टिकल मोड में कोई भी हमें क्रॉप देखने को नहीं मिलता, पूरा का पूरा सेंसर ही वर्टिकल मोड में स्विच हो जाता है, जिसकी वजह से हम कैमरा सेंसर से पूरा जो है वर्टिकल मोड में आउटपुट ले पाते हैं।
इसके अलावा इसके अंदर आपको जो है एक चीज़ और मिलता है, मैं भूल गया क्या बताना था, मैं याद करके बताता हूँ। <laughs> हाँ, बात कर रहे थे स्लो मोशन की, तो इस ड्रोन में 4K mode 100 frame पर सेकंड की स्पीड पर स्लो मोशन videos रिकॉर्ड कर सकते हैं और नॉर्मल में 4K 60 FPS।
और नॉर्मल में फोर।
पीछे भाई जो है हेल्प कर रहा है मेरी। <laughs> मैं देखो भाई स्क्रिप्ट नहीं लेके बैठता, मैं वैसे ही बताता हूँ ना, एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, स्क्रिप्ट में मज़ा नहीं आता, नेचुरली बताते हैं। तो गाइज इस तरह से आप फोर के सिक्सटी और फोर के हंड्रेड में शूट कर सकते हैं। अब मैं गाइज एज्यूम कर रहा हूँ कि आप में से काफ़ी सारे लोग जो हैं प्रो फोटोग्राफर्स भी होंगे जो मैनुअल मोड में काम करते हैं। तो अगर आपको मैनुअल मोड में काम करने की आदत है तो इस ड्रोन में आपको मैनुअल मोड का फीचर भी मिलता है, जिसमें आप अपने आप जो है I S O, aperture, shutter speed, ये सारी चीज़ों को जो है एडजस्ट कर सकते हैं। स्पेशली अगर आप वेडिंग्स को शूट करते हैं तो ओवरऑल मिनी 4 प्रो एक ऐसा ड्रोन है जो नैनो कैटेगरी में बादशाह यानी कि किंग कह सकते हैं, जो one of the best performance आपको जो है ऑफर करता है। एंड गाइज इसका जो ओवरऑल क्वालिटी है, परफॉर्मेंस है, सारी चीज़ें जो है मेरे को वैल्यू फॉर मनी लगी और मेरा एक्सपीरियंस इसके साथ जो है काफ़ी अच्छा रहा। क्रैश भी किया लेकिन चल रहा है अभी तक, काम कर रहा है। और ओवरऑल जो इसकी ट्रांसमिशन रेंज है सब कुछ बढ़िया है एंड ट्रस्ट जो है इस ब्रांड पे किया जा सकता है। मैं कनेक्टिविटी और फ्लाई के पर्सपेक्टिव से बात कर रहा हूँ, मतलब ओवरऑल जो आपको अच्छा एक्सपीरियंस देखने को मिलता है। तो आई होप गाइज आपको जो है ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी एंड वीडियो इसी तरह की अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। इसी तरह की videos देखने के लिए बेल आइकन दबा लें। बाकी मिलते हैं गाइस आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो कौन से टॉपिक पे चाहते हैं नीचे कमेंट करके।